नमस्कार व्यूवर्स, Ana ka Rasoi-ghar में आप सबका स्वागत है। व्यूवर्स, आज हम बनाने जा रहे हैं कच्चे केले की सब्ज़ी, जो कि सेहत के लिए काफ़ी अच्छी होती है। स्पेशल ये है कि आज हम इन्हें छिलकों के साथ बनाने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं इसकी रेसिपी। हमने लिया है एक पैन या कढ़ाई और उसमें सरसों का तेल डाला है, एक टेबलस्पून, एक चम्मच जीरा और साथ ही हम डालेंगे तीन से चार कटे हुए बारीक कटे हुए प्याज। ये हमने छः केले लिए हैं, वेट के अकॉर्डिंग ये 500 ग्राम है। तो हम इस प्याज को भून लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है,
बस हल्का सा ट्रांसपेरेंट हो जाए तब।
है। अब हम इसमें डालेंगे ग्रेटेड अदरक और, और स्लिट की हुई तीन से चार हरी मिर्च। तो बस इसे हम इसमें डाल के थोड़ी देर भून लेंगे। जब ये स्लिट की हुई मिर्चें भुन जाती हैं तो इनका तीखापन तो कम हो ही जाता है और खाने में ये काफ़ी अच्छा स्वाद देती हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर। इसमें धनिया पाउडर थोड़ा ठीक डलता है। और साथ ही हम डालेंगे तीखी लाल मिर्च, वो आप स्वाद अनुसार डाल लीजिएगा। तो ये काफ़ी तीखी है तो मैं थोड़ा ही इस्तेमाल कर रही हूँ। और अब हम डालेंगे इसमें देगी मिर्च कलर के लिए। और बस अब इन मसालों को हमें भून लेना है। तो इसमें सब्ज़ी में हमने तेल मिनिमम यूज़ किया है, यानी कम से कम यूज़ किया है। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा घी तेल और डाल सकते हैं।
और जब लगे कि अब मसाला भुन चुका है तब हम इसमें डालेंगे डाइस टमाटो, यानी टमाटर को बारीक बारीक काट के, पीस के नहीं डालने हैं, बारीक बारीक काट के चार से पाँच टमाटर आप डाल लें, क्योंकि इस सब्ज़ी में हम अमचूर नहीं डाल रहे हैं। अगर अमचूर डालेंगे तो टमाटर आप कम कर सकते हैं। और साथ ही हम डाल देंगे इसमें स्वाद अनुसार नमक और इस मसाले को बहुत अच्छे से भून लेंगे। अच्छे से चला के मीडियम टू लो फ्लेम पर हम गैस कर देंगे और इसे लिड लगाकर पकने के लिए थोड़ी देर रख देंगे। इसी बीच हम केले को काट लेते हैं। हमने लिए आधा किलो केले और उन्हें खूब अच्छे से धो लिया है और इसके ऊपर नीचे के थोड़ा-थोड़ा पोर्शन हटा के लंबे दो चीरा लगाया है और इस तरह से उसे छिलकों समेत ही हमने इसे काट लिया है। तो ये जो छिलके होते हैं ये भी काफ़ी टेस्टी बनते हैं और सब्ज़ी में काफ़ी स्वाद देते हैं। तो एक बार आप इसे इस तरह ज़रूर बनाइएगा। चलिए अब हमारे सारे केले कट चुके हैं।
इस सब्ज़ी को आप पहले से काट के ना रखें, जब मसाला भून रहे हो तभी आप इसे काटें, क्योंकि अगर आप इसे काट के रखते हैं तो ये केले काले पड़ जाते हैं और अगर काट के पानी में डिप करते हो तो ये पानी सोख कर लेते हैं, तो इनका टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो बस देखिए मसाला हमारा भुन चुका है। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच मलाई। मलाई की जगह आप ताज़ा दही भी डाल सकते हैं। मलाई डालने से सब्ज़ी का टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है और इसका कलर भी काफ़ी अच्छा आता है। तो चलिए अब हम इसे अच्छे से इसमें चला लेते हैं और कुछ सेकंड्स के लिए इसे भून लेते हैं। मसाले का काफ़ी अच्छा सा टेक्सचर आने लगा है। अब हम इसमें खुशबू के लिए डालेंगे कसूरी मेथी। तो एक से डेढ़ चम्मच के बीच आप कसूरी मेथी ले लीजिएगा और हथेली के बीच में रख के उसे अच्छे से रगड़ के आप इस पर डाल दें। तो हमारी सब्ज़ी बड़ी ही खुशबूदार हो जाएगी। केले का अपना कोई खुशबू होती नहीं है इस सब्ज़ी में, तो इसीलिए कसूरी मेथी डालते हैं। तो इसकी जो खुशबू है उससे ही काफ़ी इच्छा करती है इसे खाने की। तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें, ये खाने को बहुत अच्छा फ्लेवर भी देगी। मसाला बढ़िया से भुन चुका है। अब इसमें हम जो सब्ज़ी हमने काटी हुई है केले की उसे डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। चलिए मिक्स कर लेते हैं इसको। अब हम इसमें डालेंगे सिक्सटी एम एल पानी। अंदाजे से आप डाल सकते हैं दो चम दो चमचे के बराबर। तो सिक्सटी एम एल पानी डाल दिया है। अब इसे चला के हम इसे ढक के मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे। बढ़िया कलर आ रहा है सब्ज़ी का। चलिए ढक देते हैं। चार मिनट बाद इसे खोल लें और इसे अच्छे से एक बार चला दें। अब इस समय गैस की जो फ्लेम है वो आप बिल्कुल लो कर दीजिए, यानी मीडियम टू लो कर दीजिए। और इसे फिर से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ दें। तीन से चार मिनट लो फ्लेम पर जब आप खोलेंगे तो ऑलमोस्ट ये सब्ज़ी बन चुकी होगी। तो एक बार आप इसे चला लें अच्छे से और उसे चेक करें कि केले के पीसेस गले हैं या नहीं। तो इसे हम एक स्पून की हेल्प से चेक कर लेते हैं।
आप उसे एक चम्मच से थोड़ा दबा के देखें। अगर ये दब रहे हैं तो यानी गल चुके हैं। तो इस समय ना सब्ज़ी बहुत ज़्यादा भी नहीं गलानी है, हल्की सी खड़ी खड़ी सब्ज़ी रहनी चाहिए, यानी बहुत ज़्यादा गली हुई नहीं होनी चाहिए। बस इस समय हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला और साथ ही डालेंगे ग्रेटेड नारियल। तो आप नारियल किसी भी तरह से डाल सकते हैं, हरा नारियल है उसे आप कद्दूकस करके डाल सकते हैं, पाउडर फॉर्म में जो मार्केट में अवेलेबल है आप उसे भी डाल सकते हैं। तो ये साउथ इंडियन स्टाइल में बना रहे हैं तो इसमें नारियल का आप ज़रूर इस्तेमाल करें, काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। तो नारियल डालने के बाद अब हम इसे एक बार फिर से चला देंगे और इसको गैस को बंद करके दो मिनट के लिए इसे लिड लगा के छोड़ देंगे और हमारी बढ़िया सी केले की सब्ज़ी बनके तैयार है। तो चलिए अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो व्यूअर्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और एक बार ये सब्ज़ी ज़रूर बनाइएगा, सेहत के लिए तो अच्छी है ही। और इसमें नारियल और मेथी पड़े होने की वजह से इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। आप इसे पूरी, पराठे, दाल चावल किसी के साथ भी खा सकते हैं। Thank you for watching.